मोदी जी कहते हैं और मोदी की सरकार कहती है, भाजपा कहती है, विपक्ष जो भी सवाल उठाता है कि सुप्रीम कोर्ट में चले जाओ, सुप्रीम कोर्ट में चले जाओ और सुप्रीम कोर्ट में केस दाखिल कर दो, सुप्रीम कोर्ट जो कहेगा सब मान्य हो जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर से जो तीन बड़े फैसले सामने आए, तीन बड़े फैसले सामने आए जिसने मोदी सरकार की काया पलट कर दी। अयोध्या का फैसला, अयोध्या के फैसले के बाद नोटबंदी का फैसला और ट्रिपल तलाक का फैसला। इन तीनों फैसलों के अंदर जो जज साहब मौजूद थे, सुप्रीम कोर्ट के जज साहब, आज उनको आंध्र प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त कर दिया गया है। और केवल और केवल 40 दिनों के अंदर अंदर 4 जनवरी को रिटायरमेंट हुई और 40 दिनों के अंदर अंदर इनको राज्यपाल नियुक्त कर दिया है। 40 दिन में तो साहब आप जो है कहीं पर दूसरी जगह पर अगर रह रहे थे किराए के ऊपर और वहाँ से या मकान में रह रहे थे, वहाँ से बेच करके दूसरी जगह पर कोई मकान देखें तो वहाँ पर आप सेटल नहीं हो सकते 40 दिनों के अंदर। लेकिन देखिए कितनी शानदार जो है आज बात हुई है कि जज साहब वहाँ से रिटायर हुए, सुप्रीम कोर्ट के जज वहाँ से रिटायर हुए और 40 दिनों के अंदर जो है नया ठिकाना मिला, आंध्र प्रदेश के गवर्नर बने। क्या कहेंगे? बस अब इससे आगे कुछ कहने के लिए बचता नहीं है, लेकिन मैं खबर आपको बताता हूँ ताकि आप सुन सकें, समझ सकें, लोगों को बता सकें, क्योंकि जो बात मैंने कही है अभी चंद लाइनों में जो बात मैंने समेट करके आपके सामने रख दी है, वो बात तो आप कहेंगे कि अपने आप से ही कह दी होगी। मैं आपके सामने लिखित जो खबरें हैं, लिखित जो दस्तावेज है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ये आप देखिए, सबसे पहले नवभारत टाइम ने लिखा है कि अब्दुल नजीर राज्यपाल बने, अयोध्या विवाद पर फैसला देने वाली पीठ के दूसरे जज जिनको बड़ा ओहदा मिला। तो दूसरे जज साहब हैं जिन्होंने अयोध्या पीठ के ऊपर जो है वो फैसला दिया था। अब देखिए, अब चार जजों की तस्वीर आप देख रहे हैं, ये चार जजों की, पाँच जजों की तस्वीर आप देख रहे हैं। ये पाँच जजों की बेंच थी जिन्होंने अयोध्या के ऊपर फैसला सुनाया था और उसमें एकमात्र अल्पसंख्यक ये जज साहब थे, अल्पसंख्यक समुदाय से आने वाले जज साहब थे ये। और इसमें चीफ जस्टिस रंजन गोगोई वो राज्यसभा में जा चुके हैं, जस्टिस बोबड़े रिटायर हो चुके हैं, जस्टिस अशोक भूषण वो रिटायर है और जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ वो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट के जज हैं। और उसके साथ में आप देखिए जस्टिस एस नजीर वो अब जो है रिटायरमेंट के बाद में राज्यपाल बन चुके हैं। तो ये पाँच जजों की जो बेंच थी वो आपके सामने तस्वीर है। अब देखिए नोटबंदी जिसमें जज साहब शामिल थे, ये पाँच जजों की बेंच बनाई गई और इसमें पाँच जजों की बेंच में justice Ram Subramanian, justice B R Gavai, justice Abdul Nazeer, ये तीसरे नंबर पर जो जज साहब हैं, ये बने हैं आज गवर्नर। ये justice S S S A S Bopanna और जस्टिस बी वी नागरत्ना। एक अकेली महिला थी जिन्होंने मोदी सरकार की नोटबंदी को जो है वो ऐसे दिखाया था, बाकी सबने ऐसे किया। चार में, पाँच में से चार जज सहमत थे। कहा था कि नोटबंदी से पहले सरकार और आरबीआई के बीच बातचीत हुई थी, इससे यह माना जा सकता है कि नोटबंदी सरकार का मनमाना फैसला नहीं था, आर्थिक फैसले को पलटा नहीं जा सकता। नीचे आप देखिए जस्टिस बीवी नागरत्ना ने कहा था कि फैसला गैर, गैर कानूनी था, इसे अध्यादेश की जगह कानून के जरिए लाया जाना चाहिए था। तो ये चीजें जो है वो आपके सामने है। नोटबंदी में जज साहब शामिल थे और जज साहब का जो फैसला था वो उससे मोदी सरकार गदगद हुई थी। आज जज साहब जो है वो गवर्नर बन गए हैं। मैं ये नहीं कह रहा और कोई कह भी नहीं सकता इस बात को कि वहाँ पर जो फैसला सुनाया और इसीलिए जो है वो इनाम मिला है और इसीलिए जो है उनको राज्यपाल बनाया गया। कोई नहीं कह सकता इस बात को, मैं तो कह ही नहीं सकता हूँ, आप भी नहीं कह सकते हो। जो अगर कोई कहेगा तो फिर उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की अवमानना और तमाम सारी बातें जो है वो फिर लागू होती हैं। समझ रहे हैं आप बातों को? लेकिन सवाल उठ रहे हैं कि 40 दिन, महज 40 दिन, और ऐसी क्या योग्यता थी और ऐसी क्या चीजें थी? कोई तो सामने आकर के बताए, कोई तो सामने आकर के गिनवाए कि सुप्रीम कोर्ट के जज साहब 4 जनवरी को रिटायर होते 40 दिनों के अंदर अंदर, जब आदमी अपना कोई किराए का मकान जो है वो 40 दिनों के अंदर ढूंढ के सेट नहीं कर पाता है, इन साहब को जो है वहाँ पर पूरा ठिकाना मिला है, पूरा जो है वो राज, राजभवन वहाँ पर मिला है। आप आगे देखिए, 13 राज्यों में गवर्नर बदले, 9 में इसी साल चुनाव है। अब इसको क्या कहेंगे आप? जिन 9 राज्यों में इस साल चुनाव होने हैं, एक एंगल और है, एक नहीं, ढूंढते जाइए, देखते जाइए कितने हैं, कितने गिनेंगे आप। राम मंदिर फैसले में शामिल जस्टिस नजीर आंध्र के गवर्नर बने, महाराष्ट्र में कोश्यारी की जगह पर बैस। तो महाराष्ट्र में जो है वो अमरिंदर सिंह को जो बनाया जा रहा था, कैप्टन अमरिंदर, वो भी हाथ मलते रह गए, कहीं पर कुछ हाथ नहीं आया उनके। तो ये जो है वो आपके सामने तस्वीर है। अच्छा, जज साहब जो अब्दुल नजीर आज जो बने हैं, इन्होंने अपने रिटायरमेंट के टाइम पर एक स्पीच दी थी, वो बहुत फेमस हुई थी। क्या कहा था सुनिए जरा। वो जब इन्होंने जो है रिटायरमेंट के टाइम पर इन्होंने कहा था, रिटायरमेंट के वक्त में जस्टिस नजीर ने कहा था कि अगर 9 नवंबर 2019 को आए फैसले में उन्होंने अपनी अलग राय रखी होती तो अपने समुदाय के हीरो बन गए होते, लेकिन जस्टिस नजीर ने समुदाय नहीं देश के बारे में सोचा, देश के लिए सब न्योछावर है। इसके अलावा जस्टिस अब्दुल नजीर ट्रिपल तलाक और डिमोनेटाइजेशन, नोटबंदी जैसे मामलों में फैसला देने वाली बेंच में भी शामिल रहे थे।
अब इन्होंने कहा कि अगर मैंने जो है वो सुप्रीम कोर्ट के पाँच जज थे जिन्होंने अयोध्या की बेंच का फैसला सुनाया था और पाँचों जजों की सहमति थी, अगर वो कह रहे हैं कि मैंने अगर अगर उस राय से अलग जो है वो अपनी बात कही होती तो मैं अपने समुदाय का, यानी वो जो है वो जो है अल्पसंख्यक समुदाय से आते हैं और उस समुदाय का जो है हीरो बन गया होता, ये वो बात को कह रहे हैं। अब देखिए, ये तो सही बात है कि उन्होंने अपनी राय अलग नहीं रखी और ये सही बात है कि वो शायद हीरो भी नहीं बने और ये सही बात शायद नहीं भी हो कि बहुत सारे लोग उनको हीरो भी मानते हो, लेकिन कुछ ना कुछ हीरो जो है उनके अंदर छिपा हुआ था, कुछ ना कुछ हीरोगिरी उनके अंदर छिपी हुई थी जिसको आज पहचान लिया गया। वरना आप बताइए, कोई 40 दिनों के अंदर अंदर जो है यहां पर कोई ऐसा चीज हो सकती है क्या? और ये कौन सा ट्रेंड चल रहा है, ये कौन सी क्रोनोलॉजी है? अमित शाह जी बता दें, कोई और नेता आकर के बता दें, ये कौन सी क्रोनोलॉजी है कि वहां से रिटायरमेंट और यहां पर राज्यपाल, यहां पर राज्यसभा की कमाल की बात है। और फिर जो है वो लोग सवाल उठाते हैं, फिर जो है लोग कहते हैं कि आप बात बात के लिए जो है वो सुप्रीम कोर्ट भेजते हैं और सुप्रीम कोर्ट से फैसला आ जाता है, देश, देश को मानना पड़ता है, लोगों को मानना पड़ता है, और सुप्रीम कोर्ट के वही जज जो है फिर बाद में कहां पर पहुंच जाते हैं, वो राज्यसभा पहुंच जाते हैं, वो पहुंच जाते हैं राज्य, राज्यपाल बना दिए जाते हैं। तो आप इसको क्या कहें? ट्रिपल तलाक के ऊपर भी जो है ये जज साहब शामिल थे, तीन तलाक वाले फैसले में भी शामिल रहे। न्यायमूर्ति नजीर ने हाल ही में ऐतिहासिक फैसलों में अपना योगदान दिया। अयोध्या बाबरी विध्वंस मामलों के अलावा, केस के अलावा तीन तलाक के मुद्दे पर भी फैसला लेने वाली सुप्रीम कोर्ट के बेंच का हिस्सा रहे। तत्कालीन सीजीआई जेएस खेर की अध्यक्षता वाली नौ सदस्यों की बेंच का हिस्सा थे जिन्होंने तीन तलाक को खत्म किया। अब तीन बड़े फैसले मोदी सरकार के, तीनों फैसलों में ये शामिल रहे और आज राज्यपाल बना दिए गए। बधाई हो, बधाई हो। और देश अब इंतजार करेगा कि बाकी के जजों को भी ऐसा ही जो है वहां पर कुछ उनके लिए भी इसी प्रकार की नियुक्तियां होती है क्या, देश इंतजार करेगा। लेकिन इतिहास सब कुछ लिख रहा है, इस बात को भी मत भूलिए आप। और जो 40 दिनों के अंदर इस तरह से भेजा जा रहा है, क्या कूलिंग पीरियड, सब कुछ जो है वो धरा का धरा रह गया। आप क्या सोचते समझते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाइए, क्योंकि ऐसी खबरें कौन सुनाएगा आपको, शायद कोई नहीं। इन खबरों को सुनाने का, कहने का वो अपने आप में एक thank you.
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।